Hello everyone, very good, एक second. Hello everyone, very good evening to all of you. Welcome to the class guys. आप सभी का स्वागत है। और आज की क्लास में हम लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप को पार्टनरशिप एक्ट दो हज़ार आठ को कवर करते हुए चलेंगे। ठीक है, एक बार फटाफट से ए वी कंफर्मेशन देंगे। Is everything fine? Is audio video clear? Due to some work मैं डेली जो टाइम होता है छः बजे उस पर क्लास नहीं ले रही हूँ, आज थोड़ा प्रीपोन हो रहा है, but I hope you guys can understand. और मैं इस क्लास को डिले नहीं करना चाहती थी, इसलिए मैंने सोचा कि प्रीपोन करनी चाहिए। जो भी for the very first time जुड़ा है हमारे साथ, मेरा नाम है आयुषी। हाल ही में ugc net qualify किया, आपके लिए paper one and paper two commerce की क्लासेस लेके आती हूँ। और कॉमर्स के साथ साथ मैनेजमेंट एंड इकोनॉमिक्स के भी सेशंस यहाँ पे रहते हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और पेपर वन में हम mix M C Q series start किए हुए हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और एमपी सेट को टारगेट करते हुए और आरपीएससी को टारगेट करते हुए सेशंस आपके लिए कंडक्ट किए जा रहे हैं। और ये सेशंस जो net को बिगिन कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि जो सिलेबस है वो ऑलमोस्ट सेम है, मोर और लेस सेम सिलेबस है जो हम net, सेट और एपी के लिए पढ़ते हैं। तो यहाँ पे आपको हेल्प मिल जाती है अपने पर्टिकुलर डोमेन में, जिस भी डोमेन में आप पेपर दे रहे हैं उसके लिए आपको हेल्प हो जाती है यूनिट वाइज। तो jrf अड्डा एप्लीकेशन भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, डेली क्विजेस वहाँ पे मिलती है, यूट्यूब क्लासेस की पीडीएफ मिल जाती है और काउंसलिंग सेशन रहते हैं जो आपको हेल्प करते हैं एक अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करने में। कुछ भी पूछना है आपको तो आप इन दो नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट कर लीजिएगा अगर अभी तक नहीं किया है। यहाँ पे आपको यूनिट वाइज चीज़ें मिल जाती हैं and paper one and paper two के बहुत इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने यहाँ पे कवर किए हैं, तो इनको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, कंप्लीट प्लेलिस्ट आपके पास है। Then early bird batch registration open है, अगर आप जुड़ना चाहते हैं, दिसंबर को टारगेट कर रहे हैं net एग्जामिनेशन के लिए, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बैच मिल जाता है complete paper one and paper two का। और अगर आप ओनली पेपर वन या ओनली पेपर टू लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। हैंडबुक लेना चाहते हैं केवल या टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे आपको मिल जाती है। हैंडबुक आपको पेपर टू की मिलेगी जो आपके घर तक डिलीवर करवाई जाती है। ठीक है, तो ये टाइमिंग्स हैं और आप इस टाइम के अकॉर्डिंग हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए क्या होगा इसका correct answer. Yes, M P set के लिए संडे को एक सेशन लिया जा रहा है और वो ना केवल एमपी सेट के लिए होगा, ठीक है, एमपी सेट के क्वेश्चंस होंगे उसमें बहुत सारे, पैटर्न वही होगा, बट जो net के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं ना उनके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो सेशन होने वाला है। बेसिक्स आपको अच्छे से समझ आएंगे, ठीक है, और आपको एक तरीका पता लगेगा किस तरीके से क्वेश्चन है जो फ्रेम होते हैं और कैसे आपको अप्रोच करना है, वो आपके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसका आंसर बताइए क्या होगा इसका correct answer. Very good evening everyone. V V P, nice, voice video and P P T, है ना। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, not valid बताना है, नोट को पढ़ लीजिएगा ध्यान से।
L L P में ना ज्यादा क्वेश्चंस नहीं बनते, सात से आठ चीजें हैं जो आपको याद रखनी है, ठीक है। ए थोड़ा सा ध्यान से, थोड़ा सा ध्यान से। Which of the following is not a valid provision? इनमें से एल एल पी एक्ट में एक वैलिड प्रोविजन कौन सा नहीं है? एल एल पी में हम क्या पढ़ते हैं, ये पार्टनरशिप और कंपनी का हाइब्रिड है। मींस पार्टनरशिप के कुछ फीचर्स हैं इसमें, कुछ फीचर्स कंपनी के हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बोला जा रहा है, फर्स्ट पॉइंट है कि आपको books of accounts double entry system के अकॉर्डिंग मेंटेन करनी होती है, ठीक है, और कैश और एक्रूअल बेसिस पे। ये पॉइंट बिल्कुल सही है, डबल एंट्री सिस्टम ही आपको फॉलो करना होता है, स्पेसिफिकली मेंशन्ड है ये चीज, ठीक है। प्रोविजंस जब आप पढ़ते हो एल एल पी एक्ट में तो ये साफ साफ क्लियरली मेंशन्ड है कि आपको जो अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनानी है वो डबल एंट्री सिस्टम पे बनानी है और कैश और एक्रूअल बेसिस पे आप बना सकते हैं, ठीक है, जैसा भी आपको सही लगता है उस बेसिस को आप यूज कर सकते हैं। फिर इसके बाद है L L P shall prepare a statement of account. Yes, हर साल एल एल पी को एक स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट बनानी होती है और स्टेटमेंट ऑफ सोलवेंसी बनानी होती है कि हमारी जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो सोलवेंट है, हम अपने जो डेट्स हैं उनको प्रॉपरली पे ऑफ कर पा रहे हैं, ठीक है। हर फाइनेंशियल ईयर में ये चीज आपको बनानी होती है। और एल एल पी के लिए एक चीज होती है कि उसकी जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स है उसको कितने टाइम पीरियड के लिए मेंटेन करना है। ये टाइम पीरियड से दो से तीन बार क्वेश्चन बन चुका है, एट ईयर्स इसका आंसर है। एल एल पी को अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स कम से कम आठ साल के लिए संभाल के रखनी होती है। फिर एल एल पी को एनुअल रिटर्न फाइल करनी है, तो यस बिल्कुल हर एल एल पी को एनुअल रिटर्न फाइल करनी है with the registrar of companies. फिर उसके बाद है L L P is separate legal entity. Separate हमने क्या पढ़ा था, एल एल पी में पार्टनरशिप और कंपनी के फीचर्स होंगे। कंपनी का फीचर क्या था कि यहाँ पे लिमिटेड लाइबिलिटी होती है। पार्टनरशिप का फीचर क्या था, यहाँ पे म्यूचुअल एजेंसी होती है। तो क्या L L P independent of partners है? नहीं, L L P is not independent of partners, L L P is dependent of partners. ये सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है, ठीक है, डिपेंडेंट है अपने पार्टनर्स पे। तो अभी तो हम पढ़ते हैं कि कम से कम दो पार्टनर्स यहाँ पे होने चाहिए। फिर हम पढ़ते हैं यहाँ पे कि इंडिविजुअल पार्टनर बन सकता है, ठीक है, अगर कॉर्पोरेट को पार्टनर बनना है तो उसका एक रिप्रेजेंटेटिव पार्टनर बनेगा, और नंबर ऑफ पार्टनर्स जितने भी होंगे उनमें से मिनिमम दो डेजिग्नेटेड पार्टनर्स आपको चाहिए, ठीक है। फिर उसमें से भी कंडीशन हम पढ़ते हैं कि एक पार्टनर रेजिडेंट ऑफ इंडिया होना चाहिए। तो इंडिपेंडेंट ऑफ इट्स पार्टनर नहीं होती एल एल पी, डिपेंडेंट होती है। तो ये गलत आंसर है, मतलब not valid है, तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope ये चीज आपको क्लियर है, सही था, तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
नहीं, इसका आंसर डी है, ठीक है। यहाँ पे आपसे किस तरीके से एक एल एल पी वाइंड अप होगी वो पूछा जा रहा है, तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि किस किस मेथड से आप वाइंड अप कर सकते हो एल एल पी को। ऑप्शन नंबर डी, तो यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी ही इसका करेक्ट आंसर होगा। एल एल पी जो है उसको आप वाइंड अप कर सकते हो वॉलंटरीली भी, अपनी इच्छा से भी आप कर सकते हो, एंड कंपल्सरी वाइंड अप भी होती है। कंपल्सरी वाइंड अप कब होता है कि जब आप प्रोविजंस को फॉलो नहीं करते हो तो कोर्ट आपको ऑर्डर देता है कि आपको इस एल एल पी को क्या करना है, वाइंड अप कर देना है, ठीक है। तो वॉलंटरी भी होगा और वॉलंटरी के साथ साथ आप एस्टेब्लिश जो भी हमारी कंपनी एक्ट के अकॉर्डिंग ट्रिब्यूनल एस्टेब्लिश्ड है, N C L T national company law tribunal, अगर उसने ऑर्डर पास कर दिया है तो भी आपको वाइंड अप करनी पड़ती है अपनी एल एल पी को। तो डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये हिस्ट्री से रिलेटेड है। ये सेक्शंस आपको याद होने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इंग्लिश में देख लो, फिर मैं हिंदी में दिखा देती हूँ।
आपको इनमें से बताना है कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। Option number D, C, okay. तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा that is option number D. सभी की सभी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। L L P act two thousand eight U K L L P act पे बेस्ड है और सिंगापुर एल एल पी एक्ट पे बेस्ड है। This is important, ये आप याद रख सकते हैं, ये पूछा गया है, ठीक है। फिर इसके बाद जो सेक्शन फाइव है वो ये बताता है कि कोई भी इंडिविजुअल या बॉडी कॉर्पोरेट है वो मेंबर बन सकता है एल एल पी का, तो ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है। कोई भी इंडिविजुअल या बॉडी कॉर्पोरेट भी मेंबर बन सकती है, बट क्या बॉडी कॉर्पोरेट ही मेंबर बन सकती है? नहीं, बॉडी कॉर्पोरेट अपने आप में एक सेपरेट लीगल एंटिटी तो है, बट वो खुद से कुछ भी डिसीजन नहीं ले सकती है। तो यहाँ पे एक कोई ना कोई क्या होगा, रिप्रेजेंटेटिव होगा, जो क्या होता है, डायरेक्टर होता है उस कंपनी का, तो वो director on behalf of company वहां पे एक पार्टनर बन सकता है, ठीक है। तो वो एल एल पी में पार्टनर बन सकता है, डायरेक्टली कंपनी नहीं बन सकती है। फिर इसके बाद सेक्शन सिक्स वन में क्या बताया गया है कि हर एक एल एल पी में कम से कम दो पार्टनर होने चाहिए। This is very very important, at least दो पार्टनर्स होने चाहिए, और इन दो पार्टनर में से यहाँ पे दोनों डेजिग्नेटेड पार्टनर होने चाहिए, क्योंकि एटलीस्ट दो डेजिग्नेटेड पार्टनर चाहिए, तो दोनों पार्टनर डेजिग्नेटेड पार्टनर हो सकते हैं, और उनमें से एक क्या होना चाहिए, रेजिडेंट ऑफ इंडिया होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, सेवन वन में क्या बोला गया कि कम से कम दो डेजिग्नेटेड पार्टनर होने चाहिए और उनमें से एक पार्टनर कम से कम एक सौ बयासी दिन रहा होना चाहिए, एक सौ बयासी दिन से कम नहीं रहा होना चाहिए, मतलब रेजिडेंट ऑफ इंडिया होना चाहिए। तो ये सारी कंडीशंस बिल्कुल सही है, बिल्कुल प्रॉपरली यहाँ पे मेंशन्ड है। अभी यहाँ पे एक और चीज आती है, जब भी आपको डेजिग्नेटेड पार्टनर बनना है तो आपको क्या लेना होता है, Designated partner identification number D P I N लेना होता है। जैसे किसी भी कंपनी में आपको अगर डायरेक्टर बनना होता है तो आपको डायरेक्टर्स आइडेंटिफिकेशन नंबर चाहिए, वैसे ही सिमिलरली आपको अगर डेजिग्नेटेड पार्टनर आप बने हो किसी एल एल पी के तो आपको डेजिग्नेटेड पार्टनर आइडेंटिफिकेशन नंबर लेना जरूरी है। This is mandatory. अगर आप ये नहीं लेते हो तो आप डेजिग्नेटेड पार्टनर नहीं होते हो, ठीक है। तो वहां पे फिर प्रोविजंस अप्लाई होते हैं, अगर आप ये चीज नहीं करते हो तो उसके लिए आपको पेनल्टी वगैरह लगती है, जो भी प्रोविजंस होते हैं वो आप पे फॉलो होते हैं। तो सभी की सभी स्टेटमेंट यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। यहाँ पे एक क्वेश्चन में आपको मैं ज्यादा टाइम दे रही हूँ क्योंकि एक क्वेश्चन में ही चार से पांच क्वेश्चन है, ठीक है। एपी में एक एक लाइन से एक एक क्वेश्चन बनता है, मैं आपको इकट्ठे ही क्वेश्चन दे रही हूँ सो that आपकी अच्छी तैयारी हो, कंसंट्रेशन आपका बने। डेजिग्नेटेड पार्टनर होता है जिसकी एक अलग से क्या होती है, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, ठीक है। जैसे एक क्लास होती है उसमें एक मॉनिटर होता है ना, कि वो और चीजों के लिए क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है जो मैनेजमेंट उसको करनी है। ऐसे ही सिमिलरली जब एक कंपनी की तरह ही एल एल पी बनती है, ठीक है, पार्टनर्स होते हैं और पार्टनरशिप एक्ट में पार्टनर्स होते हैं और कंपनी में मेंबर्स होते हैं। एल एल पी क्या है, इनका हाइब्रिड है। तो एल एल पी में क्या होता है कि पार्टनर्स है, ठीक है, पार्टनर्स आपस में काम कर रहे हैं, उनकी म्यूचुअल एजेंसी है, इंडिपेंडेंट नहीं है एक एल एल पी अपने पार्टनर से, जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन में पढ़ा। बट मैनेज करने के लिए एल एल पी को डेजिग्नेटेड पार्टनर्स बनाए जाते हैं और ये प्रोविजन एटलीस्ट दो पार्टनर होने चाहिए as per section six one, और वो जो दो पार्टनर्स होंगे उनको director designated partner identification number है जो लेना होता है, ठीक है। वो थोड़ा क्या होता है कि उनको मैनेज करना होता है एल एल पी को, सिंपली ये चीज होती है। ये जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो से तीन बार रिपीट हो चुका है। मतलब ये पांच स्टेटमेंट्स है ना, इनमें से एक या दो स्टेटमेंट आ जाती हैं। ओके, इनकरेक्ट है यहाँ पे, ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सी। मुझे यहाँ पे आप शेड्यूल लिख के दिखा सकते हो जहाँ पे एक फर्म एल एल पी में कन्वर्ट हो सकती है, कौन सा शेड्यूल है? Public company, private company, unlisted company या लिस्टेड कंपनी, ये कैसे एल एल पी में किस शेड्यूल के अकॉर्डिंग क्या हो सकती हैं, कन्वर्ट हो सकती हैं एल एल पी में। हम तीन शेड्यूल्स पढ़ते हैं। यस एनीवन, हिंदी में देख लीजिए।
जो आंसर ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं थोड़ा सा ध्यान से चेक कर लीजिए। चलिए, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा that will be option number C. ठीक है, जो सी और डी स्टेटमेंट है ना वो गलत है। यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन है जो बना हुआ है एल एल पी में। आपको ना तीन से चार शेड्यूल में आपको बता रही हूँ, चार शेड्यूल बता रही हूँ, उनको याद रख लेना, यहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, अभी देखते हैं कि क्या क्या स्टेटमेंट इसमें दी हुई थी। तो फर्स्ट स्टेटमेंट देखिए, fee payable for registration of L L P whose contribution exceeds ten lakh is rupees five thousand. अगर आप एल एल पी फॉर्म कर रहे हो, ठीक है, और at the time of registration आपका ने जो पैसा लगाया है वो दस लाख से ज्यादा हो जाता है, तो आपको पांच हजार रुपये रजिस्ट्रेशन फीस देनी पड़ेगी। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। The accounts of L L P shall be audited if the turnover of L L P exceeds forty lakhs. तो ये पॉइंट भी बिल्कुल सही है, याद रखना है ये। इसके बाद बोला हुआ है ऑप्शन नंबर सी में, स्टेटमेंट सी में, the act does not allow the conversion of from the unlisted company into L L P. Unlisted company L L P में नहीं कन्वर्ट हो सकती है। क्या ये स्टेटमेंट सही है? Unlisted company can be converted into L L P. ठीक है, ये चीज गलत है, not allowed नहीं है, अलाउड है। किस शेड्यूल के अकॉर्डिंग? फोर्थ शेड्यूल के अकॉर्डिंग। लिख लीजिए नोटबुक में, as per fourth schedule any unlisted company can be converted into L L P. ठीक है, फिर इसके बाद बोला गया फोर्थ पॉइंट में, the procedure for conversion from the firm into L L P dealt with in the first schedule. गलत है।
एक फर्म को एल एल पी अगर बनना है तो वो सेकंड शेड्यूल में है, ना कि फर्स्ट शेड्यूल में। तो सेकंड शेड्यूल यहाँ पे आएगा। फर्स्ट शेड्यूल में क्या चीजें आती हैं कि अगर आपने कोई भी एल एल पी अग्रीमेंट साइन नहीं किया है तो एल एल पी अग्रीमेंट की एब्सेंस में जो जो प्रोविजन एप्लीकेबल होंगे वो बताए गए हैं शेड्यूल वन में। शेड्यूल टू में फर्म की कन्वर्जन एल एल पी में बताई गई है। शेड्यूल थ्री में प्राइवेट कंपनी को एल एल पी में कन्वर्ट कर सकते हो, ये चीज बताई गई है। एंड शेड्यूल फोर में एक अनलिस्टेड कंपनी को आप एल एल पी में कन्वर्ट कर सकते हो, ये बताया गया है। लिस्टेड कंपनी कभी भी एल एल पी में कन्वर्ट नहीं होती है। This is very very important point. Listed company कभी भी कन्वर्ट नहीं होगी, ठीक है। Unlisted company can be converted, this is important point. फिर इसके बाद देखिए ये दोनों स्टेटमेंट गलत है। ई स्टेटमेंट देखिए, books of accounts of L L P are required to be preserve for eight years, तो बिल्कुल सही बात है। कम से कम आठ साल के लिए आपको अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स को मेंटेन करना होता है। जिस टाइम पे आपने बनाया उस बुक्स ऑफ अकाउंट्स को बनाया है, आपको कम से कम आठ साल उसको प्रिजर्व करके रखना होगा। कभी भी आपसे बुक्स ऑफ अकाउंट्स की डिमांड है जो की जा सकती है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। जो कन्वर्जन है, कन्वर्जन ऑफ एल एल पी, ये किस चैप्टर में डिफाइंड है? ये जो हमारा एक्ट है एल एल पी एक्ट, इसके चैप्टर टेन में डिफाइंड है कि आप एल एल पी को कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है, सॉरी एल एल पी में कन्वर्ट कर सकते हो फर्म को या फिर किसी कंपनी को। तो याद रखेंगे चैप्टर टेन है और इसमें चार शेड्यूल्स गिवन है। This is very very important, लिख लीजिए अपनी नोटबुक में, ठीक है। और वाइंडिंग अप की अगर बात आती है तो मैं यहाँ पे लिखवा देती हूँ आपको। वाइंडिंग अप की बात आती है ना तो किस चैप्टर में बात की जाती है, this is important. तो वाइंडिंग अप के लिए चैप्टर थर्टीन है, ठीक है। और अगर फॉरेन एल एल पी की बात की जाए तो इसके लिए जो चैप्टर है वो है चैप्टर इलेवन। जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है मैं आपको लिखवा देती हूँ, ठीक है। इसके साथ साथ चैप्टर टेन इंपॉर्टेंट है जिसमें हम बात करते हैं कन्वर्जन इनटू एल एल पी। ये तीन चैप्टर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली चैप्टर का नाम पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मैच the column है, बताइए क्या होगा इसका correct answer. Limited liability partnership, particular partnership, partnership और म्यूचुअल एजेंसी। ये क्वेश्चन अभी हमने किया भी था, but this is important one, ठीक है। दोबारा कर लेते हैं एक बार।
L L P act है बहुत छोटा सा बट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हर एक प्रोविजन आपको याद होना चाहिए इसका। Okay, option number A. तो लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप क्या होती है कि दो लोग मिलके बना सकते हैं, ठीक है, और बॉडी कॉर्पोरेट भी इसमें पार्टनर बन सकती है, बट कैसे, अपने नॉमिनीज के द्वारा, क्योंकि डायरेक्टली कोई बॉडी कॉर्पोरेट एक आर्टिफिशियल पर्सन है, कोई नेचुरल पर्सन तो है नहीं कि वो अपने आप से ही डिसीजन वगैरह ले सकती है, तो नॉमिनीज उसके होते हैं, वो पार्टनर्स बनते हैं, ठीक है। तो ए का वन हो जाएगा। पर्टिकुलर पार्टनरशिप मतलब पर्टिकुलर है, कुछ स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए होगी, तो स्पेसिफिक वेंचर के लिए बनाई जाती है पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए। पार्टनरशिप में दो या दो से ज्यादा लोग मिलकर जब काम करते हैं म्यूचुअल बेनिफिट के लिए, वो पार्टनरशिप होती है। और म्यूचुअल एजेंसी क्या होती है कि आप एजेंट की तरह भी काम कर रहे हैं और एक प्रिंसिपल की तरह भी काम कर रहे हैं, सबके बिहाफ पे भी काम कर रहे हैं और सबके लिए भी आप काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, नहीं बी नहीं होगा, it's a, ठीक है। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का, ठीक है। आज की क्लास थोड़ी छोटी रही है बट एल एल पी से रिलेटेड जो भी चीजें थी ना हमने पूरी कवर करने की कोशिश की है, और इसमें आपके पास ट्वेल्व पॉइंट्स हैं, हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से इसको पढ़ के आंसर करना है। यहाँ पे जब आप एल एल पी फॉर्म करते हो तो नेम चाहिए हमें, ठीक है, जैसे कंपनी के लिए नेम क्लोज होता है वैसे एल एल पी में भी। तो कितने टाइम पीरियड के लिए आप एप्लीकेशन देते हो, कितने टाइम पीरियड तक आपको नेम गिवन किया जाता है, क्या क्या नेम आप नहीं रख सकते हो, वो सारे प्रोविजन आपको ध्यान में रखने हैं।
क्या मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने एनफोर्स किया था एल एल पी एक्ट को इकतीस मार्च दो हज़ार नौ से? एल एल पी एक्ट दो हज़ार आठ हम पढ़ते हैं, बट इस पे जो रूल्स अप्लाई होते हैं वो L L P rules act rules कौन से हैं? दो हज़ार नौ है, L L P act rules दो हज़ार नौ, याद रखेंगे ये चीज़, ठीक है। तो आपको बताना है कि कब एनफोर्स हुआ था, ठीक है। फिर पार्टनरशिप लॉ इस पर अप्लाई नहीं होता है, सभी के सभी पार्टनर्स की लिमिटेड लाइबिलिटी होती है, कम से कम दो डेजिग्नेटेड पार्टनर चाहिए हमें, ठीक है, एक वैलिड एल एल पी के लिए, और उनमें से एक रेजिडेंट होना चाहिए। डी पी कोई और पर्सन भी हो सकता है other than individual, like individual के अलावा कोई एच यू एफ या कोई फर्म या कोई company, A J P, A O P, B O I, क्या ये हो सकते हैं डेजिग्नेटेड पार्टनर्स। लिस्टेड कंपनी कभी भी कन्वर्ट नहीं हो सकती एल एल पी में। जब आप एल एल पी का नेम अप्रूव करवाते हो तो वो क्या छः महीने के लिए वैलिड रहता है from the date of approval, ये टाइम पीरियड आपको पता होना चाहिए। नेम है जो एल एल पी का must be ended by private limited, क्या ये सही है? L L P has a legal personality separated from its members, the liability of each partner is an L L in L L P is limited, ये तो सेम ही पॉइंट हो गया। चलो, members of an L L P are taxed as partners, ये इंपॉर्टेंट है, टैक्सेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है कि क्या एल एल पी के मेंबर्स भी एज ए पार्टनर्स टैक्स किए जाते हैं, उन पे टैक्स लाइबिलिटी अराइज होती है, और जो बुक्स हैं वो आठ साल के लिए प्रिजर्व करनी है। बताइए क्या होगा इसका correct answer? Option number A, सभी की सभी स्टेटमेंट करेक्ट है। सीरियसली गाइस थोड़ा सा ध्यान से, इतना बड़ा क्वेश्चन इतना इजी नहीं दूंगी मैं, हिंदी में भी पढ़ लो। इतनी सारी स्टेटमेंट्स हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि सभी स्टेटमेंट सही हैं। अभी अभी हमने चीज़ें डिस्कस की। एक कंपनी है, अगर उसको एल एल पी में पार्टनर बनना है तो वो क्या करती है, अपने नॉमिनीज के थ्रू बन सकती है। अभी अभी मैंने डिस्कस किया ये, और अब मैं इसमें बोल रही हूँ स्टेटमेंट में कि अदर देन इंडिविजुअल कोई भी पार्टनर बन सकता है। या तो वो चीज़ गलत होगी या ये चीज़ गलत होगी। अगर आप वो चीज़ को सही बोल रहे हो कि नॉमिनीज के थ्रू आप बन सकते हो पार्टनर, इंडिविजुअल कैपेसिटी में आप बन सकते हो पार्टनर, तो यहाँ पे क्यों आप उस चीज़ को सही बोल रहे हो कि इंडिविजुअल के अलावा भी कोई और बन सकता है? थोड़ा सा ध्यान से। ए तो बिल्कुल ही गलत है इसका आंसर। कम से कम दो डेजिग्नेटेड पार्टनर चाहिए। अगर एक एल एल पी में पांच डेजिग्नेटेड पार्टनर है उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट एक नहीं होना चाहिए, कम से कम दो होने चाहिए, ठीक है।
और डेजिग्नेटेड पार्टनर कभी भी इंडिविजुअल के अलावा कोई और नहीं हो सकता, ठीक है। पार्टनर तो फर्म भी बन सकती है, कोई कंपनी भी बन सकती है, बट डेजिग्नेटेड पार्टनर बनना है तो उसको अपने नॉमिनी के थ्रू बनना पड़ेगा। एक पर्सन रिप्रेजेंट करेगा उस कंपनी को या उस फर्म को जो एल एल पी में डेजिग्नेटेड पार्टनर बनना चाहती है। और जब आप कोई एल एल पी को दिखाना चाह रहे हो कि एक जो फर्म है वो एक एल एल पी है, तो क्या आप प्राइवेट कंपनी लिखोगे, प्राइवेट लिमिटेड से एंड करोगे उसके नाम को? नहीं, वो तो प्राइवेट कंपनी बन जाएगी। एल एल पी से ही एंड किया जाता है, ठीक है। एक्रोनियम एल एल पी यूज किया जाता है जब आप नाम लिखते हो किसी भी एल एल पी का। तो यहाँ पे प्राइवेट लिमिटेड ये भी गलत है। मुझे आंसर बताइए, ए, बी, सी और डी। बी आंसर आ रहे हैं मेरे पास, ओके। देखिए यहाँ पे क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने एनफोर्स किया था इकतीस मार्च दो हज़ार नौ को, बिल्कुल सही है। पार्टनरशिप लॉ अप्लाई नहीं होता, बिल्कुल सही बात है। सभी के सभी पार्टनर्स की लिमिटेड लाइबिलिटी है, बिल्कुल सही है। एटलीस्ट दो डेजिग्नेटेड पार्टनर चाहिए, बिल्कुल सही बात है, और एक उनमें से रेजिडेंट होना चाहिए, सही है। Designated partner can be other person, no. Designated partner can can never be other person other than individual, he must be individual, he or she must be individual, ठीक है। तो ये गलत है। फिर इसके बाद लिस्टेड कंपनी है वो कन्वर्ट नहीं हो सकती एल एल पी में, बिल्कुल सही बात है, अभी अभी हमने पढ़ा। और अप्रूवल है जो एल एल पी का, अगर वो अप्रूव हुआ उसके बाद कितने टाइम पीरियड के लिए वैलिड रहता है? तीन महीने के लिए। यहाँ पे लिखा है छह महीने, गलत है, थ्री मंथ्स आएगा। तो ये भी क्या है, गलत स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट नंबर एट क्या है कि name of the L L P shall be ended by private limited, no, not private limited, shall be ended by acronym L L P, ठीक है, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप। नाइन्थ है an L L P has a legal personality, तो यस ये लीगल अलग, लीगली अलग है, ठीक है, बट इंडिपेंडेंट ऑफ पार्टनर्स नहीं है, इसकी एंटिटी सेपरेट है पार्टनर से, बट इंडिपेंडेंट ऑफ पार्टनर्स नहीं है। वो फर्स्ट क्वेश्चन में जो हमने पढ़ा था ना, दोनों में डिफरेंस है, लीगल पर्सनैलिटी अलग होना और इंडिपेंडेंट होना दोनों अलग अलग चीजें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट सही है। लाइबिलिटी है हर एक पार्टनर की, वो लिमिटेड होती है, ये भी सही है। मेंबर्स है जो एल एल पी के, उनको एज अ पार्टनर टैक्स किया जाता है, तो बिल्कुल सही बात है। जब आप एल एल पी की टैक्सेशन निकालते हो ना, तो वो एज अ पार्टनर यहाँ पे टैक्स किए जाते हैं। बुक्स है जो उसको आठ साल के लिए प्रिजर्व रखना है, तो ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट हो जाएगा, जहाँ पे फिफ्थ, सेवंथ और एट्थ स्टेटमेंट क्या है, गलत है, बाकी सभी करेक्ट है। All except five, seven and eight are correct, ठीक है।
तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ से ही बहुत सारे क्वेश्चंस निकल के आते हैं। यहाँ पे आपको पढ़ना क्या है, यहाँ पे ये पढ़ना है कि कब एनफोर्स हुआ था, तो कब एक्ट पास हुआ था दो हज़ार आठ में, बट एनफोर्स होने में टाइम लगा था, तो इसी के लिए एल एल पी रूल्स दो हज़ार नौ आए थे, ठीक है। और ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। ये प्रोविजन बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप एक नेम को अप्रूव करवा रहे हो तो कितने टाइम पीरियड तक वो वैलिड रहेगा, ठीक है। और जब आप अपनी फाइल करते हो I T R तो कितने समय तक आपको रजिस्ट्रार को बताना होता है, रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स को। एंड इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि कब आपको अपनी जो रिटर्न है वो फाइल करनी है, कितने दिन के बाद फाइल करनी है, कितने टाइम पीरियड के अंदर अंदर फाइल करनी है। ये चीजें हैं जो आपसे क्वेश्चन में पूछी जाती हैं पेपर में, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे, ज्यादा क्वेश्चंस आज की क्लास में नहीं करवाए हैं मैंने, ठीक है, एज I already stated कि कुछ काम है, तो इतने ही क्वेश्चन है एल एल पी के, बट यहाँ से एल एल पी के सारे क्वेश्चन कवर हो जाते हैं, तो इनको आप रिवाइज करो, इनसे रिलेटेड जो प्रोविजंस हैं उनको पढ़ो। जो मैंने ये आपको चैप्टर बताया ना, इन चैप्टर्स को कवर करो, these are very very important. और इसको कंपेयर करके पढ़ो पार्टनरशिप के साथ, तो पार्टनरशिप के तरह ही है सारी चीजें, बट कुछ कुछ चीजें हैं जैसे कि अनलिमिटेड लाइबिलिटी वाला पॉइंट, वो यहाँ पे अलग है, बाकी सब पार्टनरशिप की तरह ही सेम है, ठीक है। इसकी पी डी एफ आपको मिल जाएगी, commerce spotlight टेलीग्राम चैनल है, वहां पे मैं शेयर कर दूंगी, वहां से आप ले सकते हो, ठीक है। चलिए, thank you so much, मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट सेशन में। और जो रहेगा मंडे को, कल से योगेश सर की क्लासेस होंगी, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं सेवन पी एम। और अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं ए पी के लिए, net के लिए, सेट के लिए, तो एक बार प्लेलिस्ट को अच्छे से विजिट जरूर कर लीजिए, यहाँ पे आपको टॉपिक वाइज चीजें हैं जो मिल जाती हैं, ठीक है। और net को टारगेट कर रहे हो तो बैच है, ऑलरेडी रनिंग है, यहाँ पे इकोनॉमिक्स और बैंकिंग हमने स्टार्ट की हुई है, अब खत्म होने वाली है, फिर accounting और लीगल हम स्टार्ट करने वाले हैं पेड क्लासेस में, ठीक है। तो you can join if you want. अगर आप टारगेट कर रहे हो, पढ़ना चाहते हो गाइडेंस में, और आपको लगता है कि मैं आपको अच्छे से गाइड कर सकती हूँ, तो you can join. चलिए, thank you so much, bye bye.